तो देखिए जब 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 पैटल्स बनाते हैं यह सिंपल पैटल है जो हम क्रिएट करते हैं अगर हम इसी को ही एक 3D टेक्श्यर दे कर बनाएं तो इसको हमने इस तरह से पैटल्स बना कर डबल स्टैम बना कर उन्हें फिल करना होता है और इसी को ही अगर हमने आगे बढ़ाना है तो भी कर सकते हैं यानि और जदा पैटल्स इसमें क्रिएट कर सकते हैं सेम आगे यानि कि इसको आप further create कर सकते हैं जितना भी आप चाहें उसके accordingly अगर आपको बड़े पैटल बनाना है तो उसमें आप normally इस तरह से normal wave बना सकते हैं और इसको आप outline कर दें dark तो यह आप normal पैटल बना सकते हैं next अगर आपको छोट छोटे से पैटल बनाते हैं दो वे हैं उसके या तो आप इसको roughly create करके उन्हें feeling कर दें एक या तो इस तरह बना लें double stem में बनाना चाहते हैं double stem में बना सकते हैं same way इसको normal करके इसको feeling कर दें या तो आप इस तरह से बना सकते हैं या फिर आपने का करना है कि एक सीधा direct भी जैसे कि यह directly pattern भी create कर सकते हैं यह आपकी wish है आपको जैसे भी आपको suitable लगे next हम देख लेते हैं अगर हमने flower के लिए starting करनी है तो हमने इस तरह से जो four two lines create करनी है एक दूसरे के intersect करती हुई और इस तरह से बनाएंगे अगर आपको double wave करनी है तो same आपको एक plus का sign rough बनाना है उसमें ही आपने frill pattern create करना है जो normal flower making में use किया जाता है इस तरह से आप create करें next है कि अगर आपको जैसे sunflower type में बनाना है तो आप इस तरह से अपने petals हो छोटे-छोटे petal यानि marigold जो type में अगर हम create करना चाहते हैं तो छोटे-छोटे petals में हम इने create कर सकते हैं और अगर आप चाहें जिस तरह create करके अगर आप चाहें तो इनके अंदर जो है थोड़े- dot भी fill कर सकते हैं जिससे की enhance हो जाएंगे इस तरह से बनाके नॉर्मल इससा रखना चाहते हैं इससा रख दे और इनके अंदर dot का use करना चाहते हैं तो dot का use कर लें ये completely आपके ओपर depend है कि आप करना चाहते हैं या नहीं तो दोनों वे आप use कर सकते हैं next अगर हम quarter में यही pattern create करें तो वह भी हम कर सकते हैं two three lines के बीच में इस तरह से हम इने create कर सकते हैं तो यह हमारा marigold type में हो गया अगर हम अब हम चाहिए हम flower यानि की rose type में तो यह हम rose type में इस तरह से उसे के ओपर lines लेकर create कर सकते हैं और जो हमने पहले leaf बनाया था वो ही leaf हम बनाके इसे outline कर देते हैं और outline dark कर देंगे next अगर हम चलें इसको आप छोट छोटे petals भी इसके side में create कर सकते हैं अब हम चलते हैं next पे next हमने क्या करना है की same flower pattern है उसी का ही दूसरा pattern जो की filling में हमने बनाना है तो आप इसको इस तरह से एक दूसरे के उपर लाते हुए इसको एक पहले तो हमने एक rough pattern बनाया है और बाद में इसे fill कर देंगे जो की हमारा flower का pattern create हो जैसे की मैंने बनाया है अब इसको हम fill कर देते हैं तो इस तरह से आप create कर सकते हैं हमारे कुछ flowers हैं जो की कुछ ही design में आपको represent कर रही हूं तो यह create कर सकते हैं और इसके साथ petals भी आप बना सकते हैं जैसे भी आपको अच्छा लगे आप उसके recording create कर लें तो यह हमारा next flower है अब हम चलते हैं कि normally हम इस तरह से बिल्कुल छोटे-छोटे से flower इस तरह से create कर सकते हैं आउटलाइन कर दीजिए इनकी इनको बना कर next कि इसमें ही अगर आपको दो-तीन layering करनी है तो आप कितनी भी layering कर सकते हैं जैसे कि हमने यह पहले इस तरह से बनाया और इसको layering करने के लिए इसको हमने layering कर दिया यह उपर से तो अलग-अलग टाइप के flower आप चाहें जिस तरह आप चाहें अगर आप जितने petals चाहें उसके according आप create कर सकते हैं यह आपकी wish है जैसे कि आप देख रहे हैं हमने यहाँ पर यह create कर लिया next हम चलते हैं रोस पर नॉर्मली छोटा सा हमने यहाँ पर रोस pattern बनाया है यह बिल्कुल ही simple और easily बन जाने वाला है आपको जो 3-3 की shape में उने outline करनी है और अंदर से इने fill कर देना है तो बहुत ही easy यह सबसे ज़्यादा easy pattern है flower का जो कि आप create कर सकते हैं रास्ट में आप अपने petals को बना दें next एक और देखते हैं हम अगर आपने एक छोटा climber टाइप में एक petal बनाना है तो यह हम a designer petal इस तरह से आप create कर लें अलगर छोटे-छोटे जिसके अंदर petals बना के बहार एक rough line जरूर बनाए rough line से आपको पता लग जाएगा कि आपको कितने area में इसको create करना है और फिर हमने rough petals बनाई है और उनको हम fill कर देंगे बहुत असान तरीका है इसको create करने का इस तरह से next इसमें आप अगर आप side corner design चाहते हैं corner design कर लें यह भी आपकी wish है जैसे भी आप करना चाहें उसके accordingly आ आपको यह create करने हैं इस तरह आप create कर सकते हैं यह हमारे कुछ design है एक और हम देख लेते हैं यहाँ पर हम यह यहाँ पर इस तरह से यह हमारा next है यह आप design flower design create करें और इस से आप यह हमारे बहुत यह अच्छा जो है फ्लावर मेकिंग बनता है फ्लावर डिजाइन बनता है और बहुत अच्छा लगता है ये बना हुआ और इसको भी हम इस तरह से ही क्रिएट कर लें आप बहुत असानी से इने बना सकते हैं नेक्स हमने दो बनाए हैं एक दूसरे सा जोड़े हुए और ये आप क्रिएट कर लें तो ये इस तरह के फ्लावर में आप जो हैं वह असानी से क्रिएट कर सकते हैं